फिलहाल हमारे साथ मौजूद हैं किसान नेता दिलबाग हुड्डा जी, इनसे भी जानते हैं। सर, आज यहाँ पर आप पहुँचे हैं, किस प्रकार की सांत्वना आप परिवार को देकर के आए?
देखिए, ये बहुत दुखद घटना है और मैं तो यही कहता हूँ कि भाई ये एक इस टाइप की घटना घट गई कि मेरे ख्याल में क्षतिपूर्ति नहीं हो सकती।
हम्म, हम्म,
उनकी बेटी, एक बेटी है, पिताजी उनका एक्सपायर पहले हो गया था और अब बेटी चौदह पंद्रह साल की है।
जी।
उस दिन संस्कार पे भी थे हम, तो देखा नहीं जा रहा था।
बिल्कुल।
उस बच्ची के आंसू रोकने नहीं रुक रहे थे। वो कह रही थी, मैं माँ के साथ जाने दो, माँ के साथ जाने दो।
हम्म,
अर्थी के कंधा दिया उन्होंने, उनको अग्नि भी, मुख अग्नि भी दी।
जी।
तो हृदय विदारक घटना थी।
हम्म,
तो मैं तो ये कहूँगा परमात्मा से, एक तो उस सोनाली फोगाट की आत्मा को शांति दे परमात्मा, अपने चरणों में स्थान दे, और जो ये घटना घटी है उसमें कोई दोषी ना बचे। कोई भी दोषी, चाहे कोई कितना बड़ा आदमी हो, इसमें वो सारा का सारा निकलना चाहिए, न्याय मिलना चाहिए। और न्याय नहीं मिला तो फिर और बड़ा अन्याय हो जाएगा। ये भी बहुत दुखद घटना है, बहुत अन्याय हुआ है और ये मेरे ख्याल में साजिश के तहत इस प्रकार का हुआ है। और आज हम यहाँ पहुँचे हैं तो इनको सांत्वना दी, इनके भाई भी थे, इनके जेठ भी थे और भी भाई बहन सारे ही थे।
हम्म, हम्म,
तो इनको सांत्वना दी है कि भाई हम इस दुख की घड़ी में आपके साथ हैं और परमात्मा से दुआ करते हैं कि भाई इसका अपने सरकार जो है इसमें इंटरेस्ट ले करके और पूरा पता लगाए कि भाई इसमें कौन कौन दोषी हैं और ये घटना क्यों घटी, भाई क्या कारण था।
हम्म,
अभी तो कारण का ही नहीं पता चल रहा भाई, कारण कुछ तो कारण ही होगा भाई, कोई राजनीतिक कारण हो सकता है या कोई पैसे दे लगा हो सकता है, तो इस बात को कुछ कह नहीं सकते अभी, वो जांच का विषय है।
जी। हम्म,
इसकी सीबीआई जांच नहीं होती है तो किसान यूनियनों का क्या रोल रहेगा आगे?
देखिए, इसमें ऐसा है कि मैंने कई किसान हमारे साथ ये भी कह रहे थे कि भाई वो किसानों के थोड़ा विरुद्ध थी, हाँ कहते हैं, लेकिन चलो देखो अब जो आदमी इस दुनिया से चला गया तो हमें उस बारे में कोई टिप्पणी नहीं करेंगे, ना ही हक बनता।
विरोध जी। हम्म, बिल्कुल।
एक किसी भी बेटी है, वो एक हरियाणा की बेटी है, हिंदुस्तान की बेटी है, किसी माँ बाप की बेटी है, और इसमें टिप्पणी करना अच्छा नहीं लगता। तो मैं तो यही कहूँगा कि अब इसे न्याय मिले और इसमें सीबीआई जांच जरूर हो।
हम्म।
सीबीआई जांच अगर नहीं करेंगे तो वो बहुत गलत होगा। उसमें हम फिर हम भी इस बात से नाराज़ हैं कि जब तक दोषी का पता नहीं चले तो फ़ायदा क्या हुआ।
सर, जिस तरह से परिवार वाले बार बार बोल रहे हैं कि सुधीर सांगवान और सुखविंदर सांगवान तो सिर्फ मोहरे हैं, इनके पीछे चालबाज कोई और है, तो क्या आपको भी ऐसा लगता है?
देखिए, इट मे बी पॉसिबल, ये हो सकता है। इसमें अभी कुछ नहीं है, अभी तो उन्हें कह दिया, उन्होंने मान लिया बे हमने किया है, कबूल कर लिया, बता रहे हैं। तो कबूल करने का ये मतलब थोड़ी था एकले कबूल कर ले, दस आदमी को एक कांड कर देते हैं और उसमें वो एक आदमी थोड़ी गुनाहगार होगा, उसमें दस है जो सम्मिलित हैं, वो सारे के सारे दोषी पाऊंगे। तो ये बड़ा षड्यंत्र है, इसमें ऐसा कुछ नहीं है कि अकेले वही दो हों, इसमें तो बहुत बड़ा वो मिलेगा। इसमें मेरे ख्याल में तो इसमें राजनीतिक भी हो सकते हैं और इनके जो साथ रहने वो भी हो सकते हैं और और भी कुछ हो सकता है। देखो सीबीआई जांच, हम ये कहीं मांग करते हैं हम सरकार से आपके माध्यम से कि सीबीआई जांच जरूर होनी चाहिए और उसमें न्याय मिलना चाहिए।
जिस तरह से बीजेपी जो है सामने नहीं आ रही है तो परिवार वालों का ये भी कहना है कि सबको इस चीज़ का डर है कि अगर इस केस के पर्दे उघेड़े गए, अगर परतें उठाई गई तो हो सकता है बड़े-बड़े राजनेता भी इसमें सम्मिलित हों।
देखिए, इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता। अभी सीधा किसी का कहना तो वो गलत बात है। हम किसी के न तो हम खिलाफ है न किसी के हक में है, लेकिन न्याय जरूर मिलना चाहिए। तो इसमें हो सकता है राजनीति का विषय है भाई, वो राजनीतिक भी थी और अपने इसमें क्या बोलते हैं टिकटॉक में उसमें भी थी और फिल्में वगैरह भी बनाई थी, तो उसमें हो सकता है पता नहीं कौन किस हिसाब का आदमी कोई राजनीतिक हिसाब से द्वेष बरतता हो, वो साथ रहनी द्वेष बरतते हों, तो उस तो जांच का विषय है, तो वो जांच जरूर होनी चाहिए और न्याय मिलना चाहिए। हम तो ये कहा कि भाई न्याय मिलना ही चाहिए। न देखिए, किसान मोर्चा इस बात में तो साथ है कि भाई उसमें न्याय तो मिलना चाहिए किसी आदमी को।
क्या किसान मोर्चा साथ है? जी।
वो देखो, वो अब इस दुनिया में नहीं है, तो वो एक अलग चीज़ें थी, वो राजनीतिक बातें उन राजनीति में था और हम किसान लोग हैं, हमने को राजनीति से मतलब नहीं, हमारे तो किसानों की भलाई से मतलब है, किसान मजदूर गरीब आदमी और पीड़ित और शोषित के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं। हमारे किसी साथ कोई जातीय दुश्मनी थोड़ी है, न तो हमारे इनके दिवंगत आत्मा के साथ थी न किसी अन्य के साथ। तो वो तो हमें कहे न्याय के पक्ष में न्याय मिलना चाहिए, बस हमारा तो सभी का यही है, न्याय मिलना चाहिए।
इनसे भी जानते हैं सर, जिस तरह से सम दिन जो है एक एक करके जाते जा रहे हैं, लेकिन अभी तक जो है गुत्थी पूरी तरह से सुलझ नहीं पाई है, तो इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे, क्यों जो है इतना समय लगता जा रहा है?
देखो मैडम, मीडिया के माध्यम से और मीडिया ने हमें बहुत साथ दिया। जब हम जिस दिन मर्डर हुआ, हमने उसी दिन मांग करी कि ये अटैक नहीं है, हत्या हुई। तब भी ये कह रहे थे ना अटैक है, हत्या पाई गई। अब हत्या पाई गई तो सीबीआई जांच से क्या डर है? हम तो सरकार से, अब परिवार भी मिला है कि मुख्यमंत्री जी ने कहा था कि परिवार लिख के देगा तो हम सीबीआई जांच के लिए तैयार हैं।
जी।
अब परिवार ने लिख के दे दिया, हम भी लिख के देने के लिए तैयार हैं।
हम्म। हम्म।
जो मंडल अध्यक्ष हैं, चाहे बीजेपी के जिला अध्यक्ष हैं, हम भी लिख के देने के लिए तैयार हैं बीजेपी को। तो फिर सीबीआई जांच होनी चाहिए। दिक्कत क्या है? दूध का दूध, पानी का पानी होना चाहिए। दो दोषी है उसको सजा मिले। हम किसी निर्दोष,
तो क्या कहीं ना कहीं ऐसा तो नहीं है कि कोई और जो है बड़ा इसके अंदर राजनेता संलिप्त हो, शायद इस वजह से ऐसा हो रहा है, इस वजह से जो है ढील की जा रही हो?
देखो हम ये आरोप तो नहीं लगाएंगे, बाकी एकला सांगवान तो मारने वाला है नहीं, और तो है ही।
जी।
इसमें देखो राजनीतिक तो है कहीं ना कहीं।
यानी प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष दोनों से आपको भी पता है इस बात का।
भाई बच्चे बच्चे ने पता है, आप आठ आठ साल के बच्चे ने पूछोगे तो उसने भी पता है।
जी।
आप अगर कहीं भी आठ साल के बच्चे को पूछोगे तो उसको भी पता है, मीडिया को भी पता है और हमें भी पता है, सरकार को भी पता है।
हम्म। हम्म।
हम तो यहाँ कहाँ हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है हमारी सरकार से, भाई सीबीआई जांच करवा लो, दिक्कत क्या है?
हम्म।
परिवार ने लिख के दे दिया, हम लिख के देने तैयार हैं, तो दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, जो दोषी है वो अंदर चला जाएगा।
जी। हम्म। जी।
जांच तो देखो जी होनी चाहिए जी, कि कोई भी है।
बिल्कुल बिल्कुल। सर, एक पंद्रह साल की बेटी जो अभी अभी जिसने अपनी माँ को खोया है, जो पहले अपने पिता को खो चुकी है, आज जब तक अभी तक तो वो इस दुख से उभर भी नहीं पाई है कि वो अपने माता पिता दोनों को खो चुकी है, और ऐसे में उसको खुद अपनी माँ के लिए जो है लड़ाई लड़नी पड़ रही है, उसके बावजूद भी सरकार जो है आंखें बंद करके बैठी है।
हाँ, ये तो हम भी कह रहे हैं जी, ये जो सरकार है ये उनको निर्णय दिवाना चाहिए जी।
हम्म।
अगर ये निर्णय नहीं दिवाया तो हम तीनों मोर्चे हैं, वे हम कुछ भी करने के लिए तैयार हैं जी।
जी।
हाँ, किसान मोर्चे के जो तीनों हैं आदमी, हम <clears throat> वोटों की ये नहीं है कि हम बीजेपी के हैं, बीजेपी की कोई ज़रूरत नहीं है हमारे, हमें सिर्फ न्याय मिलेगा तो हम बीजेपी के हैं जी।
हम्म। हम्म। जी।
अगर हमें न्याय नहीं मिलेगा तो हम बीजेपी के नहीं हैं, हम तो न्याय चाहिए।
हम्म। जी। तो अभी क्या आपको लगता है कि जिस तरह से आप सभी लोग जो है सामने आ रहे हैं, बार-बार जो अपनी मांगे आप कर रहे हैं, जो जिस तरह के आप लोगों को भी पता है कि कमी कहाँ आ रही है, लेकिन उसके बाद भी सरकार किसी भी प्रकार का कोई एक्शन नहीं ले रही, क्या आपको लगता है कि अब जिस तरह से आप सामने आएंगे तो उसके बाद कोई एक्शन ले लिया जाएगा?
हाँ। शायद सरकार भी ये सोचती है धीरे धीरे जांच कर लें, जांच पड़ताल करने के बाद में कोई कार्रवाई करें।
हम्म। हम्म। अब अगर आज की मैं बात करूं तो आज जो रिंकू ढाका है, उनके छोटे भाई हैं, उनके द्वारा एक ट्विटर के ऊपर ट्वीट किया गया था जिसके अंदर उनका कहना था कि पहले ही दिन वो मौके पर पहुंच चुके थे, पहले ही दिन उन्होंने जाते ही बता दिया था कि उनकी बहन का जो है मारपीट हुई है उसके साथ और उसके बाद उनका मर्डर किया गया है।
शायद ये हो।
तीन दिन उसके बाद लग गए, काफ़ी सारे ऐसे सबूत थे जिनको मिटा दिया गया इतने समय में, क्योंकि तीन दिन का समय बहुत होता है। अब जो है गोवा पुलिस से भी ये बात बोली जा रही है कि आप लोग जो है सीबीआई कर, की जांच करवाइए, सीबीआई जांच के बाद जो है शायद और बहुत सारे तथ्य जो है निकल कर सामने आए, लेकिन गोवा के जो मुख्यमंत्री है उनका कहना है कि उन्हें अपनी पुलिस के ऊपर पूरा भरोसा है, वो इस बात की जो जांच है वो बहुत अच्छे से करें। क्या आपको लगता है कि गोवा पुलिस के ऊपर भरोसा किया जाना चाहिए?
किया नहीं जी, करना तो नहीं चाहिए, लेकिन अगर जे वो सही आदमी है तो सही हम जांच मानना, नहीं तो हम यही कार्रवाई करेंगे, आदेश यही देंगे कि भी जो हमारी जो सरकार है उनसे मांग करेंगे भी सीबीआई जांच होनी चाहिए।
हम्म। हम्म।
अगर नहीं होगी हमारी जांच और हमारे कहने पर तो हम तो किसान मोर्चे के जितने भी हैं मान ले वे हम खिलाफ होंगे जी, और रोड पर जाम भी कर सकते हैं, हम कुछ भी कर सकते हैं।
हम्म। हम्म। क्या आप बीजेपी से नाराज हैं?
नहीं, अभी तो नाराज़ नहीं है, लेकिन हमें तो नए चाहिए, अगर नए सही मिल गया तो हम नाराज़ नहीं है।
कब तक लगता है न्याय, न्याय मिल जाएगा?
अभी कह तो रहे हैं जी दो दिन में तीन दिन में, बाकी देखो क्या कितने दिन लगेंगे।
अभी जी, अभी जो पुलिस है, चाहे वो गोवा पुलिस है, अब हिसार पुलिस है, अब हिसार यहाँ हमने लिख के रिपोर्ट दी है हिसार पुलिस को, यहाँ जो सामान चोरी हुआ है वो काम तो हिसार पुलिस का है, अभी तक अभी तक वो भी नहीं पकड़ा गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
बात रही गोवा पुलिस, गोवा पुलिस अगर चाहे तो दस दिन के रिमांड की ज़रूरत क्या है?
हम्म,
आप कितनी देर में आदर लोगे वहाँ?
बिल्कुल।
आपको अगर पुलिस पकड़ ले, आपसे सच्चाई कोई कितनी देर में बता दोगे आप पुलिस को सच्चाई?
हम्म, जबकि सबूत भी मिल चुके हैं।
सबूत भी मिल चुके हैं, पुलिस में सच्चाई तो पाँच मिनट में ही बता देगा आदमी, इतनी टाइम लगने की ज़रूरत क्या है?
हम्म, जी।
अगर आपको पुलिस पकड़ेगी तो आप कितनी देर में बताओगे, आप बताओ।
बिल्कुल बिल्कुल सही।
दस मिनट में, घंटे में अच्छे से करेंगे तो वो बता ही देगा कितनी देर लगती है।
अगर वो अच्छे से करेंगे तो। हम्म, बिल्कुल।
अब ये बताओ भाई, दस दिन का रिमांड, दस दिन का रिमांड की ज़रूरत क्या थी?
हम्म,
रिमांड तो एक दिन का बहुत होता है, पुलिस में तो आधे घंटे में बता देगा आदमी।
एक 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 दिन बहुत है।
हम्म, बिल्कुल। ये भी एक बड़ा सवाल निकलकर सामने आया है कि अगर रिमांड ही करना था तो 10 दिन के रिमांड की क्या जरूरत है? अगर पुलिस प्रशासन सख्त रवैया अगर अपनाए, अगर कठोर तरीके से उनसे पूछे तो एक दिन का रिमांड भी काफी था, एक दिन में ही जो है सच्चाई निकलकर सामने आ जाती। अग, अगर अभी तक की बात करें तो दो सीसीटीवी फुटेज भी निकलकर सामने आए हैं, दो वहां पर और एक्यूज जो है उनको भी पकड़ लिया गया है जिनके द्वारा ड्रग्स एक जिनमें से सप्लाई किया था और दूसरा जो जिस क्लब के अंदर वो पार्टी कर रहे थे उस क्लब के ऑनर थे, यानी जिसने ये परमिशन दी कि हाँ यहाँ पर ड्रग्स को सप्लाई कर दिया जाए। उसके बावजूद भी अभी तक न्याय नहीं मिला, उसके बावजूद भी अभी तक जो है बातें पूरी निकलकर सामने नहीं आ रही है। जब सीबीआई जांच, जो कि पहले दिन से परिवार वालों के द्वारा बोली जा रही है कि सीबीआई की जांच होनी चाहिए, नार्को टेस्ट होना चाहिए, मुख्यमंत्री के पास जब ये बात पहुंची थी तब उनके द्वारा एक बयान निकलकर सामने आया था जिसमें उन्होंने कहा था एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि अगर परिवार के लोग लिखित में इस बात को दे देंगे कि उनको सीबीआई जांच करवानी है तो ये जांच जरूर करवाई जाएगी, इसके बारे में विचार जरूर किया जाएगा। तो अब आप खुद देखिए कि वो पंद्रह साल की बेटी खुद गई है सीएम से मिलने के लिए, वहां जाकर अपने जाकर के उन्होंने वहां पर लिखित में भी दे दिया है, लेकिन उसके बावजूद भी अभी तक किसी भी प्रकार की कार्रवाई नहीं हुई है। लगातार जो है बयानबाजी बदलती जा रही है। आप लोगों का क्या कहना है, कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर रखते रहिए। और एक बात और, किसान मोर्चा जो कि एक समय ऐसा था जिनके खिलाफ सोनाली फोगाट ने बोला था, आज वो लोग भी इंसानियत के नाते निकलकर सामने आए हैं। उनका भी ये कहना है कि अगर इनको इंसाफ नहीं मिला तो वो भी धरने प्रदर्शन पर आएंगे, वो भी सामने आएंगे और डटकर जो है न्याय की मांग की जाएगी। वीडियो को शेयर करते रहिए। साथ के साथ मैं सोनिया किसी और खास अपडेट के साथ आप सबके सामने।